नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल में। आज 1 मई 2024 को दोपहर 1 बजे एक ऐसी बड़ी घटना होने वाली है जो पूरे ग्रहों का, पूरे साल का या बहुत एक शताब्दी तक का जो है वो समीकरण बदल देगा। ऐसा परिवर्तन ग्रह का होने वाला है। जी हाँ, देवगुरु बृहस्पति अपनी राशि परिवर्तन करने वाले हैं। मेष राशि से निकल करके वृषभ राशि में चले जाएंगे। पहली मई 2024 को वहां पर इनका गोचर हो जाएगा और वहां पर गोचर करते ही सूर्य के कृतिका नक्षत्र के दूसरे चरण में आपके पंचम भाव में गोचर करना आरंभ कर देंगे। पंचम भाव के कारक होते हैं देवगुरु बृहस्पति और मकर राशि वालों के लिए बृहस्पति का ये जो गोचर है, देवगुरु बृहस्पति जो शुभता के कारक होते हैं। जो कुछ भी जीवन में अच्छा होता है, जो कुछ भी जीवन में शुभ होता है, जो कुछ भी जीवन में विघ्न बाधाएं कष्ट क्लेशों को काटता है, हमें खुशियां देता है, वो देवगुरु बृहस्पति के पास है। तो ऐसे ग्रह का राशि परिवर्तन जब भी होता है, विशेष परिस्थितियां उत्पन्न होती हैं, ऐसे बड़े परिवर्तन होते हैं जो व्यक्ति बहुत लंबे समय से सोच रहा होता है कि उसके जीवन में कुछ परिवर्तन आ जाए, तो इस गोचर से वो परिवर्तन होते हैं। और आपके लिए तो देवगुरु बृहस्पति का ये जो गोचर है वो पंचम त्रिकोण भाव में होना है। जैसे मैंने कहा कि इस भाव के कारक भी होते हैं और इस ग्रह का यहां गोचर होने का मतलब है सिर्फ अपने आप में ही ये गोचर नहीं है, उसके साथ साथ कुछ ग्रहों की दृष्टि से ये बचेगा और कुछ ग्रहों पे अपना शुभ दृष्टि प्रभाव डालेगा, जिसकी वजह से मकर राशि वालों का, जैसे मैंने कहा कि ये शताब्दी पूरी, ये जो पूरे 10 साल आगे हैं आपके लिए, मैं कह सकता हूं मकर राशि वालों के लिए देवगुरु बृहस्पति यहां से एक नई इमारत खड़ी कर देंगे, एक नया समीकरण, एक नया यहां से विधान निर्धारण करेंगे। आपकी ऐसी रति मति यहां से बनने वाली है कि देवगुरु बृहस्पति का ये प्रभाव फिर पूरे 10 साल तक आपको, पूरे जीव जो आपका समय 10 साल का है उसमें विशेष लाभ की परिस्थिति लेकर के आएगा। बहुत फायदा आपको रहने वाला है और जितनी परेशानी अभी तक आपने झेली उससे आपको मुक्ति का समय इस गोचर में मिलने वाला है। इसके दो बड़े कारण सबसे पहले जो नजर आते हैं और उसके बाद क्या इसका प्रभाव होगा, किस प्रकार से ये आपको शुभता दे सकता है, क्या आपको मिल पाएगा, उसकी मैं विस्तार से चर्चा करता हूं। परंतु सबसे पहले उसका आधार क्या है, ये क्या बात हुई है कि ये परिवर्तन जो है आपके जीवन में अच्छे परिणाम लेकर के आएगा। सबसे पहला तो कारण यहाँ पे जो आप देख रहे होंगे कि शनि महाराज की जो तीसरी दृष्टि आपके चतुर्थ स्थान में, जहां पर इससे पहले मेष राशि में देवगुरु बृहस्पति विद्यमान थे, शनि की नीच दृष्टि में थे, और पहली मई को ये स्वच्छंद हो जाएंगे, अपने आप निर्भीक होकर निकल जाएंगे वहां से। अब शनि का कोई अंकुश, शनि की कोई भी बाउंड्री, शनि का कोई भी दायरा अब देवगुरु बृहस्पति पर नहीं बनने वाला है। पंचम भाव में अपने आप में ये एक पूर्ण प्रभाव लेकर के आपको आने वाले हैं। दूसरा प्रभाव जो आपको मिलने वाला है वो था केतु ग्रह का आपके भाग्य स्थान में जो गोचर है, केतु भाग्य स्थान से तीसरे स्थान पर दृष्टि डाल रहा है, जो कि पराक्रम का हाउस होता है, पुरुषार्थ का हाउस होता है, वहाँ राहु बैठे हैं। तो कहीं ना कहीं आपके पराक्रम और पुरुषार्थ में कोई ना कोई कमी आपको देखने को मिल रही थी। उस लेवल पर, उस जुझारूपन से, उस एनर्जी से, उस ऊर्जा से आप अपने कार्यों में नहीं बढ़ पा रहे थे। अब उसके बहुत सारे कारण हो सकते हैं। पैसों की कमी, उसका, पैसों का अभाव एक कारण हो सकता है, शारीरिक रोग उसका एक कारण हो सकता है, पारिवारिक परिस्थितियां उसका एक कारण हो सकता है कि आप इस प्रकार से जिम्मेवारियों में फंसे हैं परिवार के, कि ना तो आप कहीं बाहर जा पा रहे हैं, ना कोई काम नया शुरू कर पा रहे हैं, आपको जिम्मेवारियों ने बहुत बुरी तरह से जकड़ रखा है। तो केतु का यह प्रभाव आपको यहाँ पर नजर आता है उस तरह से। यहाँ पर देवगुरु बृहस्पति की पंचम शुभ दृष्टि, जो ज्ञान की दृष्टि होती है, पंचम दृष्टि देवगुरु बृहस्पति की, वो केतु महाराज पर पहुंचेगी। और केतु वैसे भी मोक्ष के कारक होते हैं, तो इस दृष्टि की वजह से सबसे पहले तो आप ये मान लीजिएगा कि मकर राशि वालों का जो समय आगे रहने वाला है, एक साल का पूरा जो गोचर देवगुरु बृहस्पति का वृषभ राशि में है, जो कि स्थिर राशि है, स्थिरता से काम करवाती है, तो आपको आध्यात्मिक जगत में मेडिटेशन, स्पिरिचुअलिज्म, ऑकल्ट हो गया, उच्च अध्ययन हो गया, ऐसे क्षेत्रों में बहुत उन्नति तरक्की इस वर्ष देखने को मिलेगी। आपकी जो है वो देवीय शक्ति जागृत होती हुई नजर आएगी और उसका प्रभाव आपको ये मिलने वाला है कि आपके काम सहजता से संपन्न हो जाएंगे। एक तो ये दृष्टि का प्रभाव होगा पंचम दृष्टि। उसके पश्चात ये लगन को, जो आपका लगन है, उसको शुभ प्रभाव में लेने वाले हैं। नवम दृष्टि जो धर्म की दृष्टि होती है, अध्यात्म की दृष्टि होती है और तीर्थों की दृष्टि होती है, सन्मार्ग की दृष्टि होती है, वो लगन पर देवगुरु बृहस्पति की पड़ने वाली है। उसकी वजह से जो आपका व्यक्तित्व है, जो आपका इस समय जैसे मैंने कहा कि रति रहती है, जो आपकी मति है, किस तरह की आपकी इंक्लिनेशन है, जो थॉट प्रोसेस है, वो एक सकारात्मक रहने वाला है। बहुत पॉजिटिव सोच विचार सोच के साथ आप यहाँ पर आगे बढ़ने वाले हैं। लाभ स्थान पर इसकी सप्तम दृष्टि है, तो लाभ की प्रबल संभावना है। खास तौर पर हवाई यात्राओं का और विदेश जाने के अवसर यहाँ पर देवगुरु बृहस्पति आपको दिलाएगा। अब मैं आपको इसकी जो प्रभाव है विस्तार से समझाता हूँ कि क्या-क्या विस्तार से आपको ये प्रभाव दे सकता है देवगुरु बृहस्पति। सबसे पहले तो ये आपके चतुर्थ स्थान से, सुख स्थान से निकल करके आ गए हैं। केंद्र स्थान में देवगुरु बृहस्पति जो है उतने शुभ परिणाम नहीं दे पाते हैं। हालांकि कालपुरुष कुंडली के हिसाब से उनकी उच्च की राशि कर्क राशि वहां होती है, तो चतुर्थ स्थान में देवगुरु बृहस्पति का जो होना होता है, कई बार उस कारक के भाव को नाश भी करता है। अब जैसे ही पंचम भाव में आएंगे तो पंचम भाव में आने से सबसे पहले तो आपको जो है, जो संतान प्राप्ति के लिए प्रयासरत हैं, तो संतान प्राप्ति के उत्तम अवसर यहाँ पर दंपत्ति सुखमय दिलाएगा। दूसरा, यहाँ पर लॉटरी, शेयर मार्केट, स्पेकुलेशन और जो शेयर मार्केट से जो लोग जुड़े हैं, जो लोग सुनार हैं, जो सुनार सोने का काम करते हैं, उनके लिए लाभ की परिस्थिति यहाँ पर खड़ी कर देगा मकर राशि वालों के लिए। उसके पश्चात जो लोग क्रिएटिविटी से जुड़े हैं, जो कला के क्षेत्र से जुड़े हैं, कुछ ना कुछ सृजन करते हैं, उनके लिए बहुत खुशखबरी यहाँ पर मिलने वाली है। उसके पश्चात इसका गोचर पंचम भाव में जो है वो आपको सबसे जो है वो स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छा है। स्टूडेंट्स का पढ़ाई में फोकस बढ़ने वाला है। जो भी आप पढ़ेंगे, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की जो भी आप तैयारी करेंगे, उसमें आप सफलताएं यहाँ पर प्राप्त करते हुए नजर आएंगे। देवगुरु बृहस्पति आपके कंपटीशन में जो है आपको पूर्ण लाभ दिलाएगा। उसके पश्चात दशम स्थान से अष्टम स्थान में इसकी परिस्थिति होती है तो आपके लिए ये ट्रांसफर्स के योग बना रहा है। कोई नई जॉब, नई जॉब की अपॉर्चुनिटी इस गोचर के साथ ही आपको आरंभ हो जाएगी। कोई प्रेमी प्रेमिका से बिछड़ाव हो गया है, संबंध विच्छेद हो गए हैं, उसमें वापसी हो जाएगी देवगुरु बृहस्पति की इस जो शुभ जगह में पहुंचने के साथ साथ। उसके साथ साथ जैसे इसकी पंचम दृष्टि आपके भाग्य स्थान में पड़ने वाली है तो पिता का सुख यहाँ प्राप्त होगा, या पिता से संबंधित कोई चीज़ें हैं जो आप उनसे नहीं प्राप्त कर पाए, इस गोचर में आप प्राप्त करेंगे। पैतृक संपत्ति हो गया, पैतृक कोई चीज़ें आपको जहाँ चाहिए वो आपको यहाँ पे प्राप्त होती हुई नजर आएंगी देवगुरु बृहस्पति के इस प्रभाव से। जो स्टूडेंट्स, जो विद्यार्थी विदेश में जाकर के पढ़ना चाहते हैं, कुछ हायर स्टडीज़ करना चाहते हैं, रिसर्च करना चाहते हैं, पीएचडी करना चाहते हैं और फर्दर स्टडीज़ में कोई आप कहीं आगे बढ़ना चाहते हैं, तो इस समय देवगुरु बृहस्पति आपको पूर्ण रूप से मदद करेंगे। एडवेंचर्स के लिए, बाहर जाने के लिए, जैसे मैंने कहा तीर्थों में जाना हो और आध्यात्मिक जगत में आगे बढ़ना हो, उसके लिए बहुत उत्तम परिस्थिति है। दाम्पत्य सुख में ये बढ़ोतरी करता है। पिता या उसके साथ साथ जो आपके बुजुर्ग लोग हैं घर में, उनके स्वास्थ्य में उन्नति करेगा। तो ये विशेष परिस्थिति यहाँ पर रहने वाली है। और जिस प्रकार से मैंने पहले कहा कि जो केतु की दुष्प्रभाव थे, जो आपके पुरुषार्थ में, जो आपके पराक्रम में, जो आपके आगे बढ़ने में रुकावटें डाल रहे थे, उसको बृहस्पति महाराज यहाँ पर काट देंगे। उसके पश्चात देवगुरु बृहस्पति आपके लाभ स्थान में, जहाँ पर जन्म कुंडली में आपके आठ नंबर लिखा होता है, वहाँ पर दृष्टि डालेंगे। और लाभ स्थान में जहाँ इसकी मित्र की राशि मंगल की राशि है, उसके साथ साथ इस प्रभाव से जो लोग भूमि, मकान, वाहन, गाड़ी का काम करते हैं उनको सबसे पहले लाभ होगा। दूसरा लाभ जो यहाँ पर दिलाने वाले हैं वो है जिन लोगों का फ्लैट खरीदने में कोई इस समय रुचि है, ज़मीन खरीदना चाहते हैं, या बहुत समय से मकर राशि वालों ने मकान नहीं खरीदा है, तो मकान खरीदने की या ज़मीन खरीदने की परिस्थिति इस समय देवगुरु बृहस्पति आपको यहाँ दिला देंगे। कोई नई फैक्ट्री खोलना चाहते हैं, कोई नया रोजगार, काम धंधा, अपना व्यवसाय आप शुरू करना चाहते हैं, तो देवगुरु बृहस्पति इस समय आपको उसके लिए पूर्ण रूप से मदद करेंगे। फिर चाहे आपको पैसों की मदद यहाँ पर हो, किसी पुरुषार्थ की मदद हो, कोई मित्र की मदद हो, या सरकार के साथ कोई लाइजनिंग का काम हो, उन सभी कार्यों में देवगुरु बृहस्पति यहाँ पर आपको पूर्ण रूप से मदद करेंगे। बहुत ऊंचाइयों में आपको इस समय देवगुरु बृहस्पति लेके जाएंगे। जो कुछ भी आपने इससे पहले झेलना था वो झेल लिए, अब बृहस्पति लाभ की परिस्थितियां लेकर के आएगा। धन के कारक होते हैं तो धन किसी न किसी रूप में आपको यहाँ प्राप्त होने वाला है। जो लोग बैंकिंग क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, उसके बाद जो लोग ब्याज पे लोगों को पैसा देते हैं या कहीं आपका पैसा फंसा हुआ है, वो पैसा वापस आने की पूर्ण संभावनाएँ पहली मई से दोपहर एक बजे से जैसी देवगुरु बृहस्पति वहाँ आएँगे, आप इसका प्रभाव अपने जीवन में घटित होता हुआ देखेंगे। उसके पश्चात जो देवगुरु बृहस्पति की धर्म की दृष्टि, जैसे मैंने कहा, वो आपके लगन पे पड़ने वाली है, मकर राशि पर पड़ने वाली है, आपके चंद्रमा पे पड़ने वाली है। तो चंद्रमा पे जब भी देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि आती है, जो जन्मकालीन चंद्रमा आपका है, उसका मतलब सीधा है कि आपको अब यात्राओं के लिए तैयार रहना है। और यात्राएँ भी सफल यात्राएँ, वो यात्राएँ विदेशों की हो सकती हैं। उसके अलावा अपने शहर में, अपने देश में कहीं आप यात्राओं पर जाएँगे जो कि बिजनेस से रिलेटेड हो सकती हैं, या अपने काम धंधे कार्य व्यवसाय के लिए, या जैसे मैंने कहा कि, कि आपके स्थानांतरण के योग बन रहे हैं मकर राशि वालों के। जो स्टूडेंट्स हैं, टीचर्स हैं, उनके लिए ये शुभता का समाचार यहाँ पर लेकर के आएगा। तो यात्राएँ बहुत सफल रहने वाली है। दूसरा, आपके व्यक्तित्व में इस समय निखार आने वाला है। अब व्यक्तित्व में निखार आने का मतलब होता है कि व्यक्ति जो है वो आत्मविश्वास से सराबोर हो जाता है। और आत्मविश्वास से सराबोर होने का मतलब क्या है? जब व्यक्ति कॉन्फिडेंट होता है, जब उसका अपने पे विश्वास बढ़ जाता है, तो व्यक्ति ऐसे कार्य भी सिद्ध कर लेता है या ऐसे कार्य भी उसके स्वतः ही बन जाते हैं जो करने में बहुत दिक्कतें, कठिनाइयाँ होती हैं। तो सकारात्मकता जीवन में बहुत उत्तम परिणाम लेकर के आती है। और बुध जो देवगुरु बृहस्पति है वो पॉजिटिविटी के कारक हैं। हर कुछ जो भी शुभता होती है वो बृहस्पति के द्वारा होती है। तो शुभता का ये परिणाम आपको रहने वाला है कि आपके काम आपके व्यक्तित्व के प्रभाव से यहाँ बनते हुए नजर आएँगे और इसी वजह से समाज में मान सम्मान की प्राप्ति होने वाली है। अब मान सम्मान जब व्यक्ति को प्राप्त होता है, उसमें दो बिंदु बहुत मुख्य तौर पर भूमिका निभाते हैं। पहला तो व्यक्ति के पास धन आ जाए, धन से सुख आपको जो है वो समृद्धि मिलती है और उसके बाद आपका समाज में मान सम्मान होता है। दूसरा, अगर आप रोजगार करते हैं या उसके अलावा कोई व्यवसाय है, सर नौकरी में है आप, तो वहाँ पर आपको प्रमोशन मिल जाती है, कोई मान सम्मान मिल जाता है, कोई ओहदा मिल जाता है, कोई पोस्ट आपको मिल जाती है, बड़ी पोस्ट मिल जाती है, पॉलिटिकली कहीं ना कहीं आपको लाभ हो जाता है, तो उससे भी व्यक्ति का मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा जो है वो बढ़ जाती है। तो ये परिस्थितियाँ भी देवगुरु बृहस्पति के साथ आपको प्राप्त होंगी। तीसरा जो होने वाला है वो है जब व्यक्ति धार्मिक स्तर पर, आध्यात्मिक स्तर पर उन्नति करता है तो मन में संतोष पैदा होता है और जब संतोष पैदा होता है तो उसके व्यक्तित्व में स्वतः ही वो परिलक्षित होता है और जो समाज है, जो आसपास के लोग हैं, वो उसके निकट आना शुरू कर देते हैं, तो वो भी मान सम्मान के कारण बनता है। तो इस प्रकार से आपकी कॉन्फिडेंस में, आपके व्यक्तित्व में बहुत ज़बरदस्त निखार आने वाला है। और जैसे मैंने आपको कहा कि ये जो इबारत है, ये जो समीकरण यहाँ से बनने वाले हैं, पूरे दस साल तक, एक शताब्दी तक आपको इस कालखंड में ये प्रभाव यहाँ पर देवगुरु बृहस्पति के इस गोचर से प्राप्त होते हुए नजर आएँगे। बहुत शुभ गोचर है मकर राशि वालों के लिए। दुख तकलीफें, संकट जो आप झेल रहे थे या झेल रहे हैं वर्तमान में, शनि की साढ़े साती भी आपको चल रही है, उसका पूर्ण रूप से खात्मा, उसका पूर्ण रूप से जो सर्वनाश है, वो देवगुरु बृहस्पति के इस गोचर के साथ ही आपका आरंभ हो जाएगा। और अच्छी चीज़ें जीवन में शुभता हर तरह से, घर में कुटुंब में कोई सुख समृद्धि की खबर आपको मिल जाए, संतान उत्पत्ति का है, विवाह का है, नौकरी लग जाना है, बच्चों की कोई चिंताएं हैं, बच्चों के संबंध में पति की कोई चिंताएं हैं, पत्नी से कोई संबंध विच्छेद हो गए हैं, तलाक तक की नौबत आ गई है, तो वो सभी कार्य आपके यहाँ सिद्ध हो जाएंगे। और हर तरह से नौकरी, व्यवसाय, काम धंधे के लिए देवगुरु बृहस्पति का ये जो गोचर है, जो पहली मई को दोपहर एक बजे होना है, वो आपके जीवन में बहुत शुभ परिणाम लेकर के आएगा। तो ये था मकर राशि वालों के लिए देवगुरु बृहस्पति का जो राशि परिवर्तन होना है, वृषभ राशि में सूर्य के नक्षत्र में सबसे पहले ये गोचर करने वाले हैं, उस पर एक छोटा सा वीडियो। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। If you like the video please subscribe the channel. Thanks for watching the video.